आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि हम घर बैठे-बैठे अपने मोबाइल फोन से Groww app में हम demat account कैसे बना सकते हैं, demat account बनाने का क्या-क्या प्रोसेस होता है और demat account बनाने के बाद हम घर बैठे-बैठे Groww app से कोई भी शेयर बाय या फिर सेल करके पैसा कैसे कमा सकते हैं। ए टू जेड सारी जानकारी आज की इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। तो आज की ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल होने वाली है। वीडियो को आप बिना स्किप किए एंड तक देखते रहिए। तो गाइज यहाँ पर आप जैसा कि देख सकते हो, मैंने अपने प्ले स्टोर से Groww app को मैंने डाउनलोड कर लिया है और ये बिल्कुल अभी अभी मैंने ये Groww app को डाउनलोड किया है। अभी तक कोई भी किसी तरीके का अकाउंट मैंने Groww app में नहीं बनाया। तो लाइव प्रूफ के साथ मैं आपको इस वीडियो में Groww app में demat account ओपन करके दिखाने वाला हूं किस तरीके से आप भी घर बैठे बैठे Groww app में demat account ओपन कर सकते हैं, वो भी गाइस अपने मोबाइल फोन से। और यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगा, Groww app में demat account ओपन करने के बाद हम घर बैठे बैठे अपने मोबाइल फोन से किसी भी कंपनी का शेयर हम परचेज कर सकते हैं या फिर सेल करना चाहें तो सेल भी कर सकते हैं। तो Groww app को आप सबसे पहले डाउनलोड कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक देखने को मिल जाएगा, आप उस लिंक के थ्रू इसको डाउनलोड कर सकते हैं। सिंपल से हमें यहाँ पर ओपन बटन पर क्लिक कर लेना है और Groww app कुछ इस तरीके से ओपन यहाँ पर हो चुका है। अब आप यहाँ पर देख सकते हो हमारे मोबाइल फोन में जितनी भी ईमेल रजिस्टर्ड होंगी या फिर लॉगिन होंगी वो यहाँ पर इस पेज में हमें देखने को मिल जाएंगी। तो गाइस देखिए, किसी भी एक ईमेल के थ्रू हमें यहाँ पर लॉगिन करना पड़ेगा अपने Groww app में। तो चलिए एक ईमेल पर यहाँ पर मैं इस तरीके से क्लिक कर लूंगा। अब आप यहाँ पर देख सकते हो कुछ इस तरीके का यहाँ पर पेज देखने को मिल जाएगा। अब आप यहाँ पर देख सकते हो ऊपर की साइड लिखा हुआ है have referral code. अगर आप यहाँ पर रेफरल कोड डालना चाहते हैं तो आप डाल सकते हैं। यहाँ पर आपको स्क्रीन पर रेफरल कोड दिख रहा है, इस रेफरल कोड को आप एंटर करके यहाँ पर अप्लाई ऑप्शन पर क्लिक कर लीजिए। अब आप यहाँ पर देख सकते हो, आप जैसे ही मेरे रेफरल कोड से यहाँ पर अकाउंट क्रिएट करेंगे तो पच्चीस रुपए का आपको कैशबैक मिल जाएगा। अभी यहाँ पर हमें एंटर मोबाइल नंबर ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। अभी यहाँ पर हमें एक मोबाइल नंबर एंटर कर देना है, जिस मोबाइल नंबर से हम अपने Groww app में अकाउंट क्रिएट करना चाहते हैं, अपने demat account को हम ओपन करना चाहते हैं। और गाइस देखिए, यहाँ पर मैं आपको एक जरूरी बात बताना चाहूंगा, जिस भी बैंक अकाउंट से पेमेंट करके हम शेयर खरीदना चाहते हैं अपने Groww app में, उस बैंक अकाउंट में जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर है उसी मोबाइल नंबर से हमें ये Groww app में demat account क्रिएट करना पड़ेगा। तो चलिए मैं अपने मोबाइल नंबर को एंटर कर लेता हूं। मोबाइल नंबर को मैंने यहाँ पर एंटर कर लिया, उसके बाद कंफर्म ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। अब हमारे मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी यहाँ पर आ चुका है और ये तुरंत अपने आप अप्लाई हो चुका है। अब यहाँ पर लिखा हुआ है सेटअप Groww पिन। यहाँ पर हम जो भी एक फोर डेट का अपना पिन बनाना चाहते हैं वो यहाँ पर हम पिन बना सकते हैं। जब भी हम Groww app में लॉगिन करेंगे तो हमें पिन एंटर करने की जरूरत पड़ेगी। यहाँ पर मैंने अपने हिसाब से एक फोर डेट का पिन बना लिया है। अब एक बार फिर से कंफर्मेशन के लिए पिन को हमें फिल कर देना है। पिन यहाँ पर हमने फिर से एंटर कर दिया है और हमारा जो अकाउंट है वो प्रोटेक्ट हो चुका है, सिक्योर हो चुका है। अब यहाँ पर लिखा हुआ अलाउ परमिशन, परमिशन को हमें यहाँ पर अलाउ कर देना है। जितनी भी परमिशन मांगे, लोकेशन, एसएमएस, कॉल वगैरह की, उसको हम इस तरीके से अलाउ कर देंगे। अब हमारे मोबाइल नंबर से एक एसएमएस सेंड होगा जिसका यहाँ पर एक रुपया कटता है। अगर आपका फ्री एसएमएस पैक है तो उससे भी आपका एसएमएस चला जाएगा और हमारी जो मोबाइल सिम है वो वेरीफाई हो जाएगी। अब आप यहाँ पर देख सकते हो इस पेज में हमें काफी सारी बैंक्स देखने को मिल जाएंगी, जैसे कि S B I, H D F C, I C I C Axis, Kotak Mahindra bank, Punjab national bank. यहाँ पर हम जिस भी बैंक से पेमेंट करके शेयर खरीदना चाहते हैं अपने demat account में, उस बैंक अकाउंट को हमें यहाँ पर लिंक करना पड़ेगा। तो यहाँ पर जो भी आपकी बैंक है उस पर आप क्लिक कर लीजिए। अगर आप सर्च करना चाहते हैं तो सर्च भी कर सकते हैं। यहाँ पर मैं अपनी आईडीबीआई बैंक को लिंक करना चाहता हूँ। यहाँ पर मैंने इस तरीके से क्लिक कर लिया है। अब ये Groww app फाइंड कर रहा है कि आईडीबीआई बैंक में हमारा कोई अकाउंट है भी या फिर नहीं, तो हमें यहाँ पर थोड़ा वेट कर लेना है। हमारे बैंक अकाउंट को ये फैच कर रहा है। अब आप देख सकते हो यहाँ पर बैंक अकाउंट जो भी हमारा है वो सक्सेसफुली लिंक हो चुका है हमारे Groww app से। और यहाँ पर आईडीबीआई बैंक की तरफ से भी मैसेज आ चुका है कि हमारा जो बैंक अकाउंट है वो Groww app से लिंक हो चुका है। अब यहाँ पर लिखा हुआ है एंटर your pan, तो अब यहाँ पर हमें पैन कार्ड का नंबर एंटर कर देना है। इंडिया में अगर हम इन्वेस्टिंग कर रहे हैं तो हमें यहाँ पर पैन कार्ड नंबर एंटर करना जरूरी होता है, ये कंपलसरी होता है। तो बैंक अकाउंट होल्डर के पैन कार्ड को यहाँ पर हम एंटर कर देते हैं। यहाँ पर पैन कार्ड को मैंने एंटर कर लिया है। अब आप यहाँ पर देख सकते हो पैन कार्ड होल्डर का जो भी नाम है वो यहाँ पर आ चुका है। कंफर्म पैन डिटेल हम कर लेंगे। यहाँ पर हम येस I confirm option पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर हमें ऑक्यूपेशन वगैरह यहाँ पर सेलेक्ट करना होता है, तो आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर मैं अपने हिसाब से सेल्फ एम्प्लॉयड ऑप्शन पर मैं क्लिक कर लेता हूँ। अब यहाँ पर लिखा हुआ है detail required to finish KYC. KYC को कंप्लीट करने के लिए यहाँ पर मदर का नाम और फादर का नाम, जिनके नाम पर demat account खुल रहा है उनके मदर का और फादर का नाम, ये दोनों चीजें हमें यहाँ पर फिल कर लेनी है। मदर फादर का नाम हमने यहाँ पर एंटर कर लिया। उसके बाद प्रोसीड ऑप्शन पर इस तरीके से हम क्लिक कर लेंगे। अभी यहाँ पर लिखा हुआ है एनुअल इनकम, आपकी जितनी भी एनुअल इनकम है वो यहाँ पर आप एंटर कर सकते हैं। पांच से दस लाख यहाँ पर हम एनुअल इनकम पर सेलेक्ट कर लेते हैं। मैरिटल स्टेटस में सिंगल या फिर मैरिड, यहाँ पर मैं मैरिड ऑप्शन पर क्लिक कर लेता हूँ। यहाँ पर लिखा हुआ है trading and investment preferences, select one of the option. अगर आपको कोई ट्रेडिंग या कोई इन्वेस्टमेंट का अगर आपको एक्सपीरियंस है एक साल का, दो साल का, तीन चार पाँच साल का या इससे ज़्यादा का, तो आप कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है तो आप नो एक्सपीरियंस ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं। इन्वेस्टमेंट में मुझे दो साल का एक्सपीरियंस है तो यहाँ पर टू ईयर्स पर मैं इस तरीके से क्लिक कर लूंगा। अब यहाँ पर लिखा हुआ है वेरीफाई आधार यूजिंग ओटीपी, यहाँ पर हमें अपने आधार कार्ड को वेरीफाई करना पड़ेगा ओटीपी के लिए। इसके लिए हमारे आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्टर होना चाहिए। तो चलिए यहाँ पर हमें प्रोसीड फॉर केवाईसी ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है और ये डिजी लॉकर के थ्रू हमारा जो आधार कार्ड है वो वेरीफाई हो जाता है। तो हमें यहाँ पर इस तरीके का पेज देखने को मिल जाएगा। ऑथेंटिकेट आधार ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पर जो भी हमारा आधार कार्ड का नंबर है, आधार कार्ड के नंबर को हम एंटर कर लेंगे। आधार नंबर को एंटर कर देने के बाद नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। अब हमारे आधार कार्ड के रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, वन टाइम पासवर्ड आएगा, तो ओटीपी को हम यहाँ पर फिल कर देंगे। ओटीपी को मैंने यहाँ पर फिल कर दिया। उसके बाद सबमिट ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पर हमें डिजी लॉकर की सिक्योरिटी पिन को फिल कर देना है। उसके बाद हम डन ऑप्शन पर क्लिक कर लेंगे। डिटेल पूरी आ चुकी है, अलाउ ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब ये हमारे डॉक्यूमेंट को फैच कर रहा है। अब आप यहाँ पर देख सकते हो we have successfully receive the document. हमारे जो भी डॉक्यूमेंट है आधार कार्ड और पैन कार्ड, वो यहाँ पर इन्होंने फाइंड कर लिया है। अब यहाँ पर काफी सारे बैंक्स हमें फिर से देखने को मिल जाएंगे, तो हमें अपने बैंक अकाउंट को एक बार फिर से सेलेक्ट करना पड़ेगा। तो आईडीबीआई बैंक पर मैं इस तरीके से क्लिक कर लूंगा। जो भी मेरी ब्रांच है, ब्रांच को हमें यहाँ पर फिल कर देना है इस तरीके से। ब्रांच पर मैंने क्लिक कर लिया। अब जो भी हमारे बैंक अकाउंट का नंबर है, बैंक अकाउंट का नंबर हमें यहाँ पर फिल कर देना है। बैंक अकाउंट होल्डर का नाम यहाँ पर शो हो रहा है। बैंक अकाउंट नंबर को फिल कर देने के बाद वेरीफाई ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। अभी ये जो Groww app है ये हमारे बैंक अकाउंट में वन रुपीज क्रेडिट कर रहा है बैंक अकाउंट को वेरीफाई करने के लिए। अब आप देख सकते हो लिखा हुआ है बैंक वेरीफाइड सक्सेसफुली। अब यहाँ पर लिखा हुआ है take a selfie for KYC. तो केवाईसी करने के लिए हमें यहाँ पर एक सेल्फी को अपलोड करना पड़ेगा जिनके नाम पर हम demat account ओपन कर रहे हैं। तो ओपन कैमरा ऑप्शन पर क्लिक कर देने के बाद हम यहाँ पर फोटो को अपलोड कर देंगे। सेल्फी यहाँ पर अपलोड हो चुकी है। अब यहाँ पर लिखा हुआ है सिग्नेचर वेरिफिकेशन, तो हम यहाँ पर एक सिग्नेचर वेरिफिकेशन कर लेते हैं। सिग्नेचर यहाँ पर कर लिया, उसके बाद सबमिट ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पर लिखा हुआ है add nominee for your investment. अगर आप नॉमिनी ऐड करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं ऐड नॉमिनी ऑप्शन पर क्लिक करके। अगर आप बाद में करना चाहते हैं, फिलहाल इसको स्किप करना चाहते हैं तो do it later option पर क्लिक करके स्किप आप यहाँ पर इस तरीके से कर लीजिए। उसके बाद हमें प्रोसीड ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। प्रोसीड ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद एक बार हमें अपने आधार कार्ड को ई साइन करना पड़ेगा, तो हमें प्रोसीड ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। पूरा यहाँ पर इस तरीके से ग्रो का पूरा फॉर्म आ चुका है, अकाउंट ओपनिंग फॉर्म, जो कि हम demat account ओपन कर रहे हैं। साइन now option पर क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पर हमें चेक बॉक्स पर अलाउ कर देना है। अब आधार कार्ड के नंबर को एंटर कर लेना है। उसके बाद सेंड ओटीपी ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। ओटीपी आ चुका है। उसके बाद हमें यहाँ पर वेरीफाई ओटीपी ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। अब जो हमारा ओटीपी है वो यहाँ पर वेरीफाई सक्सेसफुली हो चुका है और यहाँ पर लिखा हुआ है डॉक्यूमेंट साइन सक्सेसफुली, तो हमारे जो डॉक्यूमेंट है वो ई साइन सक्सेसफुली हो चुके हैं। तो हमारे जो डॉक्यूमेंट है वो ई साइन हो चुके हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हो लिखा हुआ है कॉन्ग्रेचुलेशंस, यहाँ पर नाम आ चुका है, your stocks account opening is under progress, we will let you know when you are ready to invest. यहाँ पर जो हमारा अकाउंट है demat account जो है वो सक्सेसफुली ओपन हो चुका है, लेकिन यहाँ पर ये अभी अंडर प्रोग्रेस में है। इसमें गाइस चौबीस से लेकर अड़तालीस घंटे तक का टाइम लग सकता है इसको प्रोग्रेस होने में, उसके बाद ये सक्सेसफुली ओपन हो जाता है। अब आप यहाँ पर देख सकते हो Groww app यहाँ पर इस तरीके से ओपन हो चुका है। कौन सा शेयर आज बढ़ा है, कौन सा शेयर आज घटा है, वो यहाँ पर सब कुछ इस पेज में हमें देखने को मिल जाता है। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगा मंडे से लेकर फ्राइडे तक नॉर्मल डेज में मार्केट ओपन होती है, सैटरडे संडे यहाँ पर मार्केट क्लोज रहती है, बंद रहती है, या फिर कोई हॉलीडे होता है इंडिया में तब भी ये मार्केट बंद रहती है। और सुबह नौ बज के पंद्रह मिनट पर मार्केट ओपन होती है और दोपहर तीन बज के तीस मिनट पर क्लोज हो जाती है। अभी गाइज यहाँ पर आप जैसा कि देख सकते हो अड़तालीस घंटे ये मैक्सिमम टाइम दिखाता है Groww app account को अप्रूव होने के लिए, लेकिन बारह घंटे के अंदर ये जो मेरा demat account है ये अप्रूव हो चुका है। और जो Groww app में नोटिफिकेशन शो हो रही थी कि अड़तालीस घंटे में आपका अकाउंट अप्रूव होगा, वो यहाँ से हट चुका है और हमारा जो अकाउंट है वो सक्सेसफुली अप्रूव हो चुका है। अब गाइज यहाँ पर हम अपने Groww app की मदद से कोई भी शेयर बहुत ही आसानी के साथ हम खरीद सकते हैं या फिर कोई भी शेयर हम बेचना चाहें तो बेच भी सकते हैं। तो गाइज देखिए नेक्स्ट वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हम कोई भी शेयर Groww app से कैसे खरीद सकते हैं या फिर कैसे बेच सकते हैं और हम कमाई कैसे कर सकते हैं, शेयर को बाय सेल करके हम पैसा कैसे कमा सकते हैं। तो बस गाइज यही थी आज की वीडियो। इसी तरीके से आप भी बड़ी आसानी से मेरे बताए हुए इस तरीके से आप घर बैठे बैठे आप अपने मोबाइल फोन से Groww app में आप demat account create कर सकते हैं। तो इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपका कोई भी सवाल है, कोई भी क्वेश्चन है या फिर कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। नेक्स्ट वीडियो में हम आपकी कंफ्यूजन दूर करने की पूरी कोशिश करेंगे। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन पर आप जरूर क्लिक कर लेना। Thank you.